दुरुगरामीन विधान सभा से आमादमी पार्टी के अधिकरित प्रत्याशी संजीत विशकर्मा दम खंप के साथ चुनावी मैदान में उतर चुके हैं शुकरवार को नामांकन भरने के बाद उन्होंने अपने विधान सभा शेत्र के विकास हेतु पहल करने का दावा करते हुए मद्दाताओं से संपर करना प्रारम कर दिया है रिसाली सिक्टर में जन संपर के दौरान उन्होंने ग्रण एसी न्यूस से खास बातचित की है आई देखते हैं आप पार्टी के प्रत्याशी संजीत विशकर्मा से हुई बातचित के खास अंश यहां के जो विधायक है अगर किसी को हमको जीवन में एक मजबूत बनाना है उसे मजबूती से आगे ले जाना है अगर विधायक हो चाहे सामने खड़ा मुख्य मंत्री हो चाहे प्रधान मंत्री क्यों ना हो उससे अपना काम करवा लेगा नमस्कार दर्शक मुस्वागत है अब सभी का ब्रेंडेसे नियूस पर मैं मुशाहिन खान चुनावी बीगुल बच चुका है जिहां विधान सभा चुनाव का आराज होते ही प्रत्याशियों की उहापो और जो रणी की तयार करने का दोर है वो चलता रहा फाइनली आज ह अठाइस तारीक कुछी दिन बचे हैं अभी मदान होने के लिए और इस दवरान जो है पार्टियों के प्रत्याशी है उन्होंने नामांकर्मी भर दिया है हम बात करेंगे अगर दुर्ग ग्रामिन की जिहां दुर्ग ग्रामिन शेत्र जो है प्रदेश का सब से वो शेत्र राजनीती पारी में इन्होंने काफी अपने कारेकोशल्ता रिखाई हुई है और अभी आमाद्वी पार्टी से दुर्ग रामिन का नेतित्व आमाद्वी पार्टी का कर रहे हैं चन्द सबसे पहले आपका स्वागत है सर जी बहुत-बहुत धन्यमाद आप लोगों का बह headed किसे तरह की आपके लगी है उक हाँ राण नीती कोई हमें विशेस तारपे बनानी पड़ती है आमाद्वी पार्टी जब भी एलेक्शन में उंदरती है किसी जगह पे प्रत्याशी अपने उतारती है अब के बहुत करना है इत बार बदलाव करना है और आम आद्वी पा कर दिया है कि इस बार द्रुग ग्रामेंड विधासवा में आम आधी पार्टी की जो सीट है वो फिक्स की जा चुकिए पहले से ही जीत कल का जो एक नामांकन के समय माहूल था उस माहूल को देखने से ये बिल्कुल इस पर शो चुगा कि जब एक साधारन से वेक्ति के लिए मेरे जैसे विक्ति के लिए जिसे कोई जानता भी नहीं उसके लिए अगर संख्या पंद्रह सो से उपर पहुँच जाती है तो फिर ये मेरे लिए बहुत बड़ा आशिरवाद है जनता का कि उन्होंने इस बार द्रुग ग्रामेंड में बहुत ही मतों के अंतर से हमें एक जीत दर्जिलाने का वादा और एक कॉंफिडेंस हमें मिला है और इस बार जनता की इरादों पे उनके वादों पे खरे उतरेंगे दुरुग का जो ग्रामेंड शेत्र है काफी उपेक शाम में रहा है हाल ही में नगर निकां को गठन होने एक नगर निकम है एक नगर पंचायत का भी छेत्र है रही बात की रिसाली नगर निकम हाली में अभी बना है रिसाली नगर निकम छेत्र में चालीस वाड़ों में जहां पे यहां के जो विधायक रहे हैं उन्होंने साड़े तीन सो करोड से उपर के कामों की एक जूठी ब पास हुआ है जनता बहुत अच्छे से समझ चुकी है और यहां सिर्फ नगर निगम की बात नहीं पूरे ग्रामेंड छेत्रों में आप जाएए तो गाओं की सड़के गाओं की गलियां आज भी इस तरह के बदहाल हैं कि लोग मजबूरन कीचर मिट्टी धूल में चलने को पास्ते के लाबा दूसरा कोई विकल्प नहीं उनके पास इस बार जनता समझ चुकी है कि काम करना जो यहां के सानी विधायक थे उनके बस की बात नहीं है और निशीत इस बार उन्हें एक ऐसा चेहरा चाहिए ऐसा एक विश्वास पात्र वेक्ती चाहिए जो की उनके वर जादें कि एहंकार अगर अभी कॉंग्रेस भाजपा को होगा तो सुने इस बात का स्रिफ एहंकार हो सकता है कि उनके पास पैसा हो हमें इस बात का हैंकार है कि हमारे पास जनता का शिरवाद है और हमीं इसे एहंकार भी नहीं कहेंगे यह हमारा एक मनोबल है कि जनता ने हम लगों को सिर्फ वोट के नाम पर ठगा गया वोट लेने की नियत से उन्हें प्रलोवन देकर वोट लिया गया आपको बनाना चाहता हूँ कि जनहित की बात जहां तक देखा जाये तो जिसमें सिर्फ और सिर्फ मातर सड़के ही नहीं होती और सड़कों के भी वो इस्तिती है कि सड़कों का भी जो निर्मान हुआ है उसके भरस्टाचार कहीं ने कहीं उजागर होता वो नजर आता है तो जनता की जो सुक सिदाओं की बात है उसमें सिर्फ और सिर्फ एक कोई विशेश वर्ग नहीं होना चाहिए उसमें बच्चे, बुड़े, महिलाएं, एक यूथ हर किसी का योगदान होता है सिर्फ एक अकेले से आप विधानसभा की छेतर के लोगों को आप खुछ नहीं एक जारी कने बात की बात हैं कि अमदिन फार्टी से हैं और उन्होंने सिक्षा को काफी बढ़ावा दिया एक डिली जैसे कि राजधाने में नहोंने चिक्षा का अलग जगाते वे एक अलग पहचान बनाई है अपनी चिक्षा के लिए आप जो ग्रामिंड शेत्र है उपेक्षा उंसे घिरा जिसमें शिक्षा, स्वास्त, बेरोजगार हुआओं के लिए रोजगार की वेवस्ता, बुजर्गों के लिए और एक तीर थेयात्राई की वेवस्ता, इस प्रकार की नौ गारंटिया हैं जिसमें की सहीदों के सम्मान से लेकर अन्य धेर सारी बाते हैं, जिसमें 36 गड़ के इन सारी चीजों को करने के पीछे जो सबसे मुख्य हमारा एक फोकस होता है, वो सिक्षा, सबसे बड़ा हतियार है अगर किसी को हमको जीवन में एक मजबूत बनाना है, उसे मजबूती से आगे ले जाना है, अगर व्यक्ति सिक्षित होगा तो निस्चिती वो प्रश्न कर देने का हमारा एक जो वादा है, जो गारंटी है, उसे धरातल पर उतारेंगे, हम देखे दिखाएंगे, दिल्ली में आप देखिए, अभी हाल में ही एक डेड़ महीना पहले, 32 चात्रों का सास्की से NDA में सिलेक्षन होता है, उसी के तर्च पे देखा जाए, चातिस परिवार का बच्चा, पेसी में सिलेक्ट होकर नहीं आया, जिन्होंने कई-कई सालों से तयारियां की थी, तयारी करके बैटे हुए थे, वो बच्चे सारे कहीं ने कहीं, उस अधिकार से बंचित रहेगे, पेसी में उनको नियुकती नहीं मिली, उन्हें का भरती होने का म और ये बिल्कुल दुरुग ग्रामिट मिधान सबा में ये जिम्मेदारी मुझे मिली है, ये मैं बिल्कुल करके रहूँ बाईज, आपका सामना दुरुग ग्रामिट शेत्र में एक ऐसे कदावार शक्सियत से है, जो कि राज्य के ग्रीह मंत्री भी हैं, कैसा बताते हैं, को कितना चुनौती मानते हैं? जिसके कई सारे प्रमान है, जनता है हमारे बास प्रमान है, आपको बताना चाहता हूँ कि मेरे सामने प्रत्यासी से बड़ी उनकी कोई हैसियत नहीं है, मैं उनको प्रत्यासी समझता हूँ जैसे कि एक आम कोई अन्य विधल का अनिर्दली भी खड़ा होता है, उसे भी उस सभा के लिए ऐसा नेता चुने जो आपके दुख सुख में 24 गंटे आपके साथ खड़ा हो सके, आपके दुख तगलिब को समझ सके, आपकी भावनाओं को जान सके और ये जो हमारी गारंटी पत्र जारी हम एक तारीक को करने माले हैं ग्राहम के लिए अब निस्चित ही उसमें आप देखिएगा कि जो मनेज गारंटी पत्र यहां ग्राहम के लिए जारी करने का मैंने जो एक प्लान मनाया हुव है उसमें देखने के बाद आपको ये समझ में आ जाएगा कि हमने जन्हित का सारा बात उसमें लिका हुआ है और जन्ता को मजबीद और सुरक्षित करने का सारी बात उसमें लिके हुए है इसलिए मैं चाहता हूँ कि एक मौका जरूर आप दीजिए मुझे आपके बीच काम करने का इस तरह से काम करने का कि अगर आप मुझे तनखवा दे रह जो बदलाओं की बयार है यहां लाकर रहेंगे और लागों का जो ब्रस्टाचार और अंदेखी का इनोंने आरोप लगाया है और उसका पत्राक्षे बिग गया है तो देखना होगा कि आने वाले दिनों में इन 15 दिनों में क्या समय करण बैठता है जनता की क्या राय होती है जनता का चुकाओ की सहरता है आप बने रही हमारे साथ हो देखते रही ग्रैंड एसे